Hello friends, welcome to Gate Smasher. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं how to say A star admissible. A star के ऊपर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने सारे बेसिक और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है A* के बारे में डिस्कस किए हुए हैं। लेकिन अगर A* में हम ये ना डिस्कस करें कि A* को हम admissible कब बोलते हैं, Underestimation के केस में या Overestimation के केस में, और ये होता क्या है, ये बहुत बार आप बहुत सारे मटेरियल जो है ऑनलाइन अवेलेबल है, ये इवन ऑफलाइन बुक्स में भी हमारे पास अवेलेबल है। स्टिल हमें ये पॉइंट क्लियर नहीं होता कि Overestimation Underestimation का फंडा क्या है और हम इसको कैसे एक रियल लाइफ एग्जांपल से रिलेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं रियल लाइफ एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूं और इसको प्रूफ भी करने जा रहा हूं with the help of a values. तो यहां पे सबसे पहले बात करते हैं कि Overestimation और Underestimation का फंडा क्या है। तो उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि H N less than equal to H star N मैंने यहां पे लिखा हुआ है। This is the meaning underestimation. H N यहां पे क्या है, ह्यूरिस्टिक वैल्यू। मतलब अगर हम बात करें लेट से एस हमारी स्टार्टिंग नोड है, एस से हम गए लेट से किसी नोड एन पे और एन हमें लेके जा रही है किसी जो गोल स्टेट है वो है जी। तो एस से एन तक जाने की कॉस्ट क्या होती है, G of N, actual cost, वो हमें ऑलरेडी पता है। लेकिन एन हमें क्या देता है, एक ह्यूरिस्टिक वैल्यू देता है कि मैं तुम्हें गोल स्टेट पे इस पर्टिकुलर वैल्यू में ले जाऊंगा। तो ये हमारी एक क्या होती है, एस्टिमेशन वैल्यू होती है, एक एस्टिमेटेड वैल्यू होती है। तो अगर हमारी एस्टिमेटेड वैल्यू जिसको बोलते हैं एच एन, तो आप इसको लिख सकते हो ये है हमारी एस्टिमेटेड वैल्यू, और एच स्टार एन जो है वो क्या है, एक्चुअल वैल्यू। एक्चुअल वैल्यू का मतलब है कि एन जी पे हमें एक्चुअली किस वैल्यू पे लेके जा रहा है, that is called the H star N. तो यहां पे अगर हम बात करें लेट से मेरी एस्टिमेशन अगर लेस है तो इसको हम बोल रहे हैं Underestimation, मेरी एस्टिमेशन अगर ग्रेटर है ऑप्टिमल वैल्यू से तो ऑप्टिमल वैल्यू, इसको आप ऑप्टिमल भी लिख सकते हो या एक्चुअल भी लिख सकते हो। तो अगर मेरी जो एस्टिमेशन है वो ग्रेटर है ऑप्टिमल से, इसको हम बोलते हैं Overestimation. तो मैं एक बहुत ही सिंपल से एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। लेट से आपको एक लैपटॉप परचेज करना है और उस लैपटॉप की जो ऑप्टिमल प्राइस है, एक्चुअल प्राइस है, वो है तीस हजार। आपको इसके बारे में नहीं पता, आपने एक एस्टिमेशन लगाया और आपने क्या किया, मार्केट में गए अपने एस्टिमेशन के अकॉर्डिंग कि मेरे के, मेरे अकॉर्डिंग ये प्राइस होगा। अगर आपका एस्टिमेशन जो आपने सोचा हुआ है अपने माइंड में, आप शॉप लेट से वहां पे तीन चार शॉप्स हैं, आप शॉप नंबर वन पे गए, तो जैसे ही आप शॉप नंबर वन पे गए वहां पे अगर आपका एस्टिमेशन ज्यादा हुआ, मतलब आप सोच के बैठे थे कि यार तीस हजार का एक्चुअल कॉस्ट है, लेकिन आपको नहीं पता, आपने एक एस्टिमेट लगाया कि चालीस हजार कॉस्ट है, तो इसको हम बोल रहे हैं Overestimation. तो अगर आपके माइंड में है कि चालीस हजार का लैपटॉप है लेकिन दुकानदार ने बोला तीस हजार का है, तो आप इस सिचुएशन में क्या करोगे? क्या आप नेक्स्ट शॉप पे जाओगे या आप तुरंत पैसे देके लैपटॉप परचेज कर लोगे? दूसरा हम बोल रहे हैं Underestimation. Underestimation का मतलब क्या है कि एक्चुअल कॉस्ट है तीस हजार ऑप्टिमल, वो आपको नहीं पता, लेकिन आपने अपने माइंड में एक लगाया हुआ एस्टिमेशन कि बीस हजार का लैपटॉप होगा, तो आपका जो एस्टिमेशन है बीस हजार वो लेस है एक्चुअल से। तो जैसे ही आप मार्केट में गए, शॉप नंबर वन पे गए, उसने बोला कि ये लैपटॉप तो तीस हजार का है, लेकिन आपने माइंड में क्या लगाया हुआ था बीस हजार, तो क्या आप नेक्स्ट शॉप पे जाओगे?
ये पॉइंट जो है, इस पॉइंट के ऊपर ही सारा Underestimation और Overestimation एग्जिस्ट करता है। तो हम इसको एक्चुअल में विद प्रूफ यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं, then I will come to the this point. तो यहाँ पे मैंने क्या लिया हुआ है, ग्राफ लिया है। ग्राफ में ये स्टार्टिंग नोड है, जी हमारी गोल नोड है, और स्टार्टिंग से गोल में जाने के लिए जो हम ओपन लेते हैं, जो इंटरमीडिएट नोड्स लेते हैं, वो मैंने दो लिए हैं, ए और बी। और यहाँ पे हमारे पास गिवन है जी ऑफ ए क्या गिवन है यहाँ पे 200, और जी ऑफ बी यहाँ पे अगेन गिवन है that is 200, मतलब जो फिक्स वैल्यू, जो एक्चुअल वैल्यूज जो है। लेकिन ये जो 40 और 50 मैंने रेड में लिखा है, ये क्या है, एच स्टार, मतलब एक्चुअल कॉस्ट। इसको आप बोल सकते हो ऑप्टिमल कॉस्ट ए से जी पे जाने की, बी से जी पे जाने की। तो let's start with the case number 1। तो मैं केस नंबर 1 यहाँ पे ले रहा हूं Overestimation का। तो Overestimation के केस में हमने क्या लेनी है, जो हमारी एस्टिमेशन है वो ग्रेटर होनी चाहिए। तो मैंने अपनी एस्टिमेशन ली, लेट से मैंने यहाँ पे लिया कि एच ऑफ ए हमारे पास है 80 और एच ऑफ बी हमारे पास है 70। ये मैंने यहाँ पे वैल्यू ली। तो 80 और 70 ऑब्वियसली जो है आपकी वैल्यू ग्रेटर है, क्योंकि 40 और 50 से ये वैल्यू ग्रेटर है। तो यहाँ पे मैंने Overestimation का केस लिया क्योंकि एच ऑफ एन हमारा जो है वो ग्रेटर है किससे, एच स्टार से। तो अगर हम इस केस की बात करें तो होगा क्या, सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, जैसे हम ए स्टार में करते हैं, मैंने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है कि हमें कैसे इसको सॉल्व करना है। तो एस से अगर हम ए पे जाते हैं तो हमारी कॉस्ट क्या है 200। तो इसको हम फाइंड आउट करते हैं। Let's say अगर हमने फाइंड आउट किया यहाँ पे एफ ऑफ ए, सबसे पहले केस वन में एफ ऑफ ए फाइंड करते हैं। तो एफ ऑफ ए क्या होता है, हमारी जो, जो मेन थ्योरम है या मेन फॉर्मूला यहाँ पे क्या है, F of N is equal to G of N plus H of N, क्योंकि ए स्टार जो है वो सारा इसी इक्वेशन के अराउंड जो है वो रिवॉल्व करता है। तो जी ऑफ एन यहाँ पे, अब जी ऑफ ए कितनी है हमारी 200 प्लस एच ऑफ ए कितनी है, एच स्टार नहीं लेनी, H of A, H of A है हमारी 80। तो ये टोटल कॉस्ट कितनी होगी 280। और ऐसे ही हम एफ ऑफ बी निकाल लेते हैं। एफ ऑफ बी क्या हो गया 200, that is G of B 200 plus H of B, H of B कितना है 70, तो ये कितना हो गया 270। मतलब एस से ए कह रही है कि मैं तेरे को 280 पे ले जाऊंगी गोल स्टेट में, और ये बोल रही है कि मैं तेरे को 270 पे लेके जाऊंगी। तो ऑब्वियसली दोनों में से मिनिमम कौन सी है, बी वाली। तो मैंने कौन सी चूज की, बी वाली। तो यानी इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि एस से एक ए है और एक बी है, तो हम बी वाली को चूज करके कहां पहुंचेंगे, जी पे पहुंचेंगे, क्योंकि जो ए है वो हमें 280 पे लेके जा रहा है, जो बी है हमें वो 270 पे लेके जा रहा है। तो I will go with the B. अब हम जाते हैं नेक्स्ट जी स्टेट पे। तो जैसे ही हमने जी स्टेट पे पहुंचे, अब हम फाइंड करते हैं क्या, एफ ऑफ जी। तो एफ ऑफ जी का फॉर्मूला क्या होगा, same G of G plus H of G, मतलब एक्चुअल वैल्यू प्लस एच मतलब ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ जी।
तो सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं what is G of G. तो जी ऑफ जी आप कैसे फाइंड आउट करोगे? जी ऑफ जी का फंडा है कि यहां तक पहुंचने की कॉस्ट कितनी है। तो यहां पे आपको दिख रहा है जी ऑफ जी की कॉस्ट कितनी है, एस ए जी, मतलब 200 प्लस 40। लेकिन ये हमने कंसीडर नहीं करनी क्योंकि हम ऑब्वियसली किसके थ्रू गए हुए हैं, बी के थ्रू हम नीचे गए हैं। तो बी के थ्रू गए तो 200 प्लस 50 क्या बन गई है, 250। जी तक पहुंचने की जो एक्चुअल कॉस्ट है 200 प्लस 50 कितनी होगी, 250 प्लस एच ऑफ जी। तो 250 plus H of G, what is the heuristic value of goal state? Goal state की हम ह्यूरिस्टिक वैल्यू जनरली क्या लेते हैं, जीरो ही लेते हैं। तो यानी आपके पास क्या आ गई ह्यूरिस्टिक वैल्यू, यहां पे आपकी जो एक्चुअल वैल्यू क्या आ गई 250। मतलब आपकी जो कॉस्ट है एस से ए जी पे जाने की गोल स्टेट में वो कितनी लगी, 250। तो आप तुरंत जो है वो A* यहां पे स्टॉप कर जाएगा क्योंकि आप ये बी, ए पे जाएगा ही नहीं, मतलब ए के थ्रू ये काम ही नहीं करेगा क्योंकि आपने बी के थ्रू ऑलरेडी चूज कर लिया। और जो आपकी गोल स्टेट पे जाने की कॉस्ट है वो 250 जो कि लेस देन है, तो ये यहीं पे स्टॉप कर जाएगा, मतलब इसके अकॉर्डिंग ये वैल्यू फाइनल है। लेकिन अगर हम बात करें केस नंबर 2 की, तो केस नंबर 2 हमारे पास है कि कौन सा, Underestimation का। Underestimation का फंडा क्या है कि h of n should be less than, मतलब आपका जो एस्टिमेशन है वो लेस होना चाहिए किससे, एक्चुअल प्राइस से या एक्चुअल कॉस्ट से, जिसको हम ऑप्टिमल भी बोल रहे हैं। तो केस 2 में मैं यहाँ पे अगेन एच ऑफ ए ले रहा हूं और एच ऑफ बी ले रहा हूं। तो इसकी वैल्यू ऑब्वियसली हमें लेस लेनी है किससे, 40 और 50 से। तो यहाँ पे मैंने एच ऑफ ए ले लिया लेट से 30 और एच ऑफ बी ले लिया लेट से 20। अब हम अगेन फाइंड आउट करते हैं इसी मेथड से। तो सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं एफ ऑफ ए। तो F of A find out करो, 200 प्लस मतलब G of A plus H of A, यही फॉर्मूला है जो हमने यहां पे लगाया। What is G of A, 200 plus what is H of A, H of A this is H star, तो एच ऑफ ए हमने लिया है that is 30, तो ये क्या बन गया 230। ऐसे ही हमने फाइंड आउट किया एफ ऑफ बी, तो एफ ऑफ बी क्या आएगा 200 प्लस 20 that is 220। 200 plus H of B हमने लिया 20, तो ये क्या बन गया 220। तो यहां पे कहने का मतलब क्या, हम दोनों में से किसको चूज करेंगे, ऑब्वियसली लेस वाली को चूज करेंगे, और वो कौन सी है, एफ ऑफ बी। तो हमारे पास जो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग क्या बन गया, एस से हम ए पे या हम जा सकते हैं बी पे, और देखो दोनों में से कौन सी कम है, ए वाली कम है या बी वाली, बी वाली कम है, तो ऑब्वियसली हम बी वाली को चूज करेंगे और बी हमें लेके जाएगा गोल स्टेट पे, क्योंकि ए हमें लेके जा रहा है 230 कॉस्ट पे और बी हमें लेके जा रहा है 220 कॉस्ट पे। सिंपल सा फंडा, आपको बस कैलकुलेशन यहां पे करनी है। लेकिन अब हम फाइंड करते हैं एफ ऑफ G. F of G find करने के लिए आपको जी ऑफ जी फाइंड करना है प्लस एच ऑफ जी। तो एच ऑफ जी तो आपको पता है ऑलरेडी जीरो है, और जी ऑफ जी का मतलब क्या है कि आपको जी तक जाने की कॉस्ट, तो जी तक जाने की कॉस्ट हमने बी के थ्रू ही देखनी है क्योंकि हम बी के थ्रू गए हैं। तो बी के थ्रू कितनी होगी, 200 प्लस 50, जो कि यहां भी सेम ही थी, यहां भी हमने 250 ही कैलकुलेट की थी, तो ऑब्वियसली ये तो सेम ही आएगी, that is 250 plus 0 means 250 is the F of G. तो यहां पे हमने लिख दिया क्या, 250। लेकिन यहां पे ये स्टॉप नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि आपके पास ऑलरेडी एक स्टेट ए है जिसकी वैल्यू 250 से कम है, तो अब A* रुकेगा नहीं, A* ए पे भी जाएगा, ए के थ्रू भी वो कैलकुलेट करेगा। तो जैसे ही मैं ए के थ्रू कैलकुलेट करता हूं, तो ए के थ्रू कैलकुलेट करते हैं अगेन एफ ऑफ जी। तो एफ ऑफ जी अगर दोबारा कैलकुलेट करोगे तो जी ऑफ जी निकालो प्लस एच ऑफ जी। तो एच ऑफ जी आपको ऑलरेडी पता है क्या है, जीरो। एफ ऑफ जी आपको, एच ऑफ जी ऑलरेडी पता है आपको क्या है, जीरो, मतलब heuristic value of the goal state is what, zero. लेकिन G of G, what is G of G, through A 200 plus 40, तो 200 प्लस 40 कितना हो गया, 240। तो यानी एफ ऑफ जी अब फाइनल कितना आया, 240, जो पहले क्या आ रहा था 250, अब कितना हो गया ये 240। मतलब ए कहती है कि मैं तेरे को 240 में ही गोल स्टेट पे पहुंचा दूंगी, बी जो पहले कह रही थी 250 पे, तो यानी अब 240 मतलब जो अब आपकी ऑप्टिमल आंसर आया, अब आपका ऑप्टिमल आंसर आया, लेकिन ये जो है ऑप्टिमल आंसर नहीं दे रहा था। तो यही आपका जो फंडा है कि अगर आप Underestimation करके चलोगे तो आपके चांसेस हैं आपको डेफिनेटली Optimal solution ही मिलेगा, लेकिन Overestimation के केस में ये जरूरी नहीं है। और ये nta net में क्या बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आता है, लेकिन हमेशा स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको एक्चुअल में सॉल्व कैसे करना है। अब मैं वही पॉइंट पे आ रहा हूं कि आप क्या करोगे, अगर आपने एस्टिमेशन लगाया 20,000 और बंदे ने बोला कि ये लैपटॉप है 30,000 का, आप क्या करोगे, आप ऑब्वियसली आपका एस्टिमेशन जो है वो कम था कि यार ये तो 20,000 में आना चाहिए लैपटॉप, लेकिन उस बंदे ने बोला 30,000, आप क्या करोगे, दूसरी दुकान पे भी जाओगे, दूसरी पे भी जाओगे, तीसरी पे भी जाने की कोशिश करोगे। वही हम यहां पे कर रहे हैं। लेकिन ये केस क्या था कि आपने एस्टिमेशन लगाया था कि यार ये लैपटॉप तो 40,000 का मिलना चाहिए, लेकिन दुकानदार ने बोल दिया 30,000, आपने तुरंत पैसे दिए और आप लैपटॉप लेके आ गए। लेकिन हो सकता है शॉप नंबर 2 या शॉप नंबर 3 जो कि ए थी वो आपको कम कॉस्ट में, कम पैसों में वो चीज दे देता, लेकिन आपने admissible हुए ही नहीं, आप पहले ही आंसर अपना निकाल के चले गए। तो ऑप्टिमल आंसर हमेशा तभी आएगा जब Underestimation करोगे। So this is how you have to solve the A*। आपको पहले A* की जो बेसिक वीडियो बनाई है वो देखनी है, वो भी बहुत अच्छी वीडियो जिसमें आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे A* काम कैसे करता है। लेकिन Overestimation और Underestimation तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें स्टूडेंट सबसे ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। लेकिन अब आपको इन दोनों पॉइंट से बहुत ही क्लियर आइडिया हो जाएगा। Thank you.